Hello students, आज हम जो सेरीज चुरू करने वाले हैं, वो एक ऐसा टोपिक है जो आल्मुस सभी स्टुडेंट्स का वीक होता है अगर हम उस पे कवर अप कर लेते हैं तो हमें मेकानिक्स बहुत असानी से समझ आ जाती है हम बहुत अच्छे अच्छे questions solve कर सकते हैं, अगर हम वो टोपिक को cover up कर लें टोपिक का नाम है, free body diagram कैसे बनाये जाएं जो basically FBD जिसको अपने बोलते हैं, उनको कैसे upload किया जाएं कभी हमारी गड़बर ना हो, कभी हम लोग गलत ना कर पाएं तो FBD कैसे बनाये जाएं, इस पे अपने आज discuss करेंगे सीरीज शुरू कर रहे हैं एक और, आप subscribe कीजिए चैनल को बहुत कुछ मिलने वाला है subscribe कीजिए, face booster, follow कीजिए, okay start करते हैं, part 1 इस सीरीज का, की free body diagram कैसे बनाये जाएं how to make FBD और free body diagram effectively फिर बाद में अपने equations लिखना भी शुरू करेंगे, free body diagram का use करकी equations कैसे लिखी जाती है but पहले अपने क्या करेंगे बच्चो, FBD कैसे बनाये जाते हैं, उसकी बात करेंगे देखिए, FBD बनाने के बहुत से तरीके हैं, मैं आपको सबसे simplest method बदाता हूँ सबसे पहले तो आप 4 general forces चेक करने, 4 general forces जिम में से कोई ना कोई present होता ही आपकी problem में तो सबसे पहला force जासे weight या gravity थोड़ी सी theory अपने को चेक करनी पड़ेगी उसके बाद हम लोग FBD बना सकते हैं, यह weight या gravity सबसे पहला force है इसका magnitude basically क्या होता है, यह पता होना चाहिए, डिरूरत पड़ेगी W equals to mg, m क्या रहता है, mass of the object और g क्या रहता है, gravitational acceleration दूसरी चीज़, direction, वैसे तो अगर देखा जाए, gravity की जो direction होती है, वो होती है towards the center of the earth, खीक है, towards the center of the earth but हम लोग numerical जब करते हैं, तो center of the earth रहता होना मुश्किल है हम इसको always downward apply करते हैं तो gravity यादि की पहला जो mechanics का force है, basic force, जिसकी हमें धरूरत बढ़ती है वो क्या है, mg अब w is equals to mg आपको याद रहना चाहिए, m mass of the body है और g gravitational acceleration and direction towards the center of earth और downward तो हम लोग जब भी numerical करते हैं, हम downward का ही use करते हैं क्योंकि towards the center of earth solve करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा अरट का center ढूढना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा तो पहला जो force हमें ध्यान लखना है ये लगता कब है, ये किसी body पे कब लगता है condition क्या है, it always acts ये हमेशा लगेगा, मतलब अगर आपको के जगा में gravity है तब ये force तो काम करेगा, करेगा वेट तो होगा ही होगा, बोड़ी के पास चाहिए बोड़ी अपना weight नहीं छोड़ेगी इस बात को अभ्यान लखना कि जो gravity का force है वो हमेशा काम करता है, it always acts पहला force आपको clear हुआ होगा आप लोग pause करके not कर दो दूसरा basic force दूसरा basic force मैंने आपको पहले बोला है कि हमें forces पहले मता करने पड़ेंगे 4 basic forces है, 4 basic forces है उसके बाद और भी forces है लेकि पहले 4 को use करना सिखेंगे धिरी धिरी भी चीजों को add करते चलेंगे elaborate करते चलेंगे, ठीक है second basic force होता है जो use किया जाता है वो है normal force या इसको बोलते है क्या बोलते है reaction force या तो बोलते है normal force या क्या बोलते है reaction force अब बहली बात इसको represent कैसे करते है इसका magnitude कितना होता है magnitude का इसको कोई formula नहीं है या बोले कितना ही होगा जैसे w is equal to mg fix था weight को mg होना ही पड़ेगा इसके magnitude को कोई formula नहीं है ऐसा कि यही का formula यूज़ करें यह according to the question अपनी value को change करता रहता है तो इसको आगे जागे सीखें कि कैसे लगाते हैं बट इसको represent कैसे करते हैं इसको represent किया जाता है magnitude या इसको represent किया जाता है N या R से बस आपको N या R करना होगा free body diagram के अंदर जो आप normal reaction की बात कर रहे हैं ठीक है लगता कब है when body is in contact with the surface is in contact with the surface तब यह काम करता है जब कोई body जब कोई object surface के साथ contact में है तब यह हमारा force काम करता है लगता कैसे है always perpendicular to the surface surface के हमेशा perpendicular यह काम करता है perpendicular का मतलब नॉर्मल होता है ठीक है मैच के अंदर नॉर्मल मतलब और्थोगोन या 90 डिग्री वा केस लेके चलते हैं तो basically इसलिए इसको normal force बोला जाता है यह always perpendicular to the surface लगता है clear तो दो basic force में लोगोने discuss किये है यह एक तरह का contact force होता है सुनो ध्यान से यह एक तरह का contact force होता है लेकिन यह पूरी तरह से contact force नहीं होता पूरी तरह से contact force बनाई गी अभी देखते हैं कैसे लेकिन पहले आपको ध्यान रपना है कि normal force या reaction force का magnitude किससे represent किया जाता है इसको N या R से represent किया जाता है कब लगता है जब बोडी surface के contact में है और हमेशा perpendicular to the surface यह काम करता है ठीक है तीसरे force को discuss करे थर्ड force को discuss करे आज़ाग दो force आपको clear है अच्छी दरा से अभी diagram की through भी लेखेंगे पिर फ्री पोडी कैसे बनाया जाएगा इसका थर्ड थर्ड बन बच्चो थर्ड बन क्या होगा थर्ड बन तीसरा जो हम लोग force काम में लेते हैं बच्चो वो basically वो basically क्या होता है जो हम तीसरा फोर्स काम में लेते हैं यहां पर पहला आपने बात करी वेट की, दूसरी आपने बात करी नॉर्मल की, तीसरा फोर्स हम लोग समझते हैं, that is tension force यह सबसे जादा यूज आने वारा force है, मैं most used forces की बात कर रहा हूँ, बाकी forces भी हैं लेकिन इतने use नहीं आते हैं, जादा दर आपको यह देखने को में, tension force अब tension force का magnitude, यह भी बिल्कुल normal की तरह ही है इसका magnitude भी fix नहीं है according to the question, vary करता है लेकिन representation इसकी कैसे होती है representation होती है T से, इसको आप T से represent करने हैं, यह कब काम करेगा what is the condition, tension force लगने की क्या condition है, when when there is string string समझते हो, रसी और spring spring मतलब उचक उचक वाला, ठीक है when there is string और spring, इन दोनों में से अगर कुछ present है, अगर आपके पास तब आप this force को apply करेंगे तीसरा, इसकी direction क्या होगी, चाहे spring है चाहे spring है, अवे from the body या object औबजेक्ट से away हगे, इसकी direction अगर ऐसे है तो tension दूर, tension हमेशा बोडी से दूर, आप क्या चाहते हो, आप यह चाहते हो आपको किस तरह की tension ना हो, तो tension को हमेशा बोडी से दूर रखो तो यहाँ पे tension हमेशा बोडी से दूर tension हमेशा बोडी से दूर जानी चाहिए टेंशन हमेशा बोडी से क्या जानी चाहिए बच्चो दूर जानी चाहिए तो यह तीन फोर्से समझाए आपको तीन फोर्से यह स्प्रिंग फोर्स भी हो जाता है अगर स्प्रिंग कनेक्ट होगा अगर अगर यह बेसिकली spring force ली होता special तब इसका magnitude आप consider करते हैं अगर यह सिर्फ spring force होता तो magnitude की में बात करूँगा तो P होता है KX मैं magnitude की बात करूँ, direction में आपको यहां बता दी है K होता है spring constant और X होता है expansion या contraction जो basically spring के अंदर हो रहा है तो clear हुए आपको यह 3 forces, आप इसको note कर लो अच्छी तरह से 3 forces basic आ चुके है 4th basic force की बात करते है, 4th basic force 4th basic force अगर जो FBD बनाते हैं generally consider करते हैं, वो होता है net force, उसा होता है, net force यह क्या है, यह आपनों बोने force को पढ़ा हुए, Newton's second law of motion से जो out toot आता है that is F net equal to MA, यह आपनों बोने पढ़ा हुए, यह force होता हुए तो यह है हमादा net force, मैं बीडूर होया, इसकी direction क्या होगी direction होगी, in the direction of motion आपका object किदर भी motion कर रहा है, उस direction में इसको apply कीजिए in the direction of motion clear, condition क्या रहेंगी A not equal to zero, और कह सकते हो, body should not be in equilibrium ठीक है, अगर body equilibrium में है, या उसका acceleration zero हो चुका है तब आप इस force को लगाएंगे, उसका acceleration not equal to zero हो चुका है तब आप इस force को अपलाई करेंगे मतलब अगर acceleration zero होने का मतलब, velocity क्या बच्चो constant है तब ये force काम नहीं करेगा तो चार forces, basic forces, जो हमने सीखे हैं अभी तक इनके basis पे हम लोग free body diagram बनाना सीखते हैं तो इन चारो forces की आपको knowledge होने चीए और भी forces consider करेंगे बट पहले इन चार से तो शुरुआत करें कहीं से तो शुरु करना ही है तो इन force forces से क्यों ना शुरु किया दा है बाकी तो देखते हैं time के साथ साथ और कौन से forces आएंगे ठीक है चलिए अब अब हम आते हैं हमारे main topic पे forces आपने discuss कर लिए अब आते हैं हम अपने main topic पे जिसका नाम है क्या FBD free body diagram क्या होता है free body diagram पर तो आपको चीज बनाओ FBD होता क्या FBD है क्या FBD क्या है FBD क्या है FBD FBD क्या है देखो free body diagram का मतलब होता है एक ऐसा diagram जिसके अंदर आप body पे लगने वाले सभी forces बता सको एक ऐसा diagram definition भी कुछ तब होई वब आपने बता होनी चाहिए तो क्या लिख सकते हैं एक ऐसा diagram जिसमे body पे लगने वाले body पे applied all forces show किये जा सके show किये जा सके FBD के कुछ बूट्स होते है एक ऐसा diagram जिसमें body पे applied all forces show किये जा सके but but सिरुफ वही forces show होते है जो body पे applied है लेकिन जो अगर कोई body किसी पे force लगा रही है वो apply नहीं होता है उसके FBD में ठीक है माली जीए मैंने Рाम को धक्का दिया तो जब Rाम का FBD बनाएंगे तो मेरा धक्का show होगा लेकिन राम ने मालों कुझे वापस धक्का दिया तो राम ने जो मेरे को धक्का दिया वो उसके FBD में show नहीं होगा तो FBD में बच्चों, सिरुफ वही forces show होते है कौन से forces जो body पे लगाये जा रहे हैं ना कि जो body लगा रहे हैं समझे रहे हो जो body पे लगाये जा रहे हैं ना कि जो body लगा रहे हैं तो basically क्या लिखा जाएगा forces शो किये जा सके यहाँ में लिख सकते हो in FBD the forces which are applied by the body are not included are not included बतलब वो forces जो body खुद लगा रहे हैं वो consider नहीं होते हैं तो कौन से लगते हैं जो body पे applied होते हैं जो on the body applied होते हैं ना कि जो body खुद लगा रहे हैं इस बात का अब ध्यान रखना यह बड़ा important fact है तो note करिए दो बाते FBD के बारे में free body diagram का मतलब के बोडी पे applied forces जाब एक easily diagram में बता सकते हैं वो ठीक हैं और जो body खुद लगा रहे हैं वो नहीं बता सकते हैं उस free body diagram में तीसरी important चीज जो net force होता है F net equal to M is not mentioned in FBD in the FBD तो इसको फिर कैसे mention किया जाता है अगर FBD में नहीं कर सकते हैं तो फिर बताएगी हो हमें ये fourth force F equal to M बताएगी हो अगर FBD में mention नहीं कर सकते हैं बताऊँगा कैसे इसको mention करते हैं ये भी बताऊँगा कैसे कर सकते हो ये भी बताऊँगा सब कुछ बताऊंगा, अभी धियाम रखना कि FBD के अंदर mention नहीं किया जाता है, फिर कहां पर mention किया जाता है, देखते हैं, बात समझे हैं, तो 4 forces और 3 rules के साथ हम लोग अपना पहला free body diagram design करते हैं, बड़े basic से examples हम design करेंगे, तो start करते हैं लक्चो, example number 1, free body diagram का, बड़ा simple सा diagram मैं consider करूँगा, एक एक करके level बढ़ाते चलेंगे और infinity level तक पहुंचेंगे, इस तरह से हमें एक mass दे रखा है M, यह जो deadline dash देख रहे हो, यह ground को बताने का तरीका होता है, यह mirror नहीं है, आप में 10th class में mirror की polishing पढ़ी होगी, यह वो नहीं है, यह ground को बताने का तरीका है, ऐ ऐसा नहीं है कि हमारा object mirror के उपर पड़ा है, ऐसा कुछ नहीं है, हमें बोला इसका FBD बनाईए, अब जब FBD बनाएंगे, तो पहले तो वो 4 forces consider करेंगे, बोड़ी motion नहीं करेंगे, मैंने आपको बता दिया, पहले 4 forces consider करेंगे, क्या उन में से कोई forces पे काम करेगा, और य एक काम कर सकते हैं, इसको एक point की तरफ बनानी चाहिए, कोशिप करना सामने लगता है, क्योंकि point mass आपको सीदा कर सकते हैं, यह जो M था हमारे point mass हो गया, क्या इसके mg लग रहे है, और इसके नॉर्मल force लग सकता है, क्या इसके reaction force लग सकता है, अरे हां, बिल्कुल, क्यों, क क्योंकि यह contact में है, अगर यह contact में है, तो surface के normal, यह रहा surface, यह रहा normal, perpendicular, लग गया वाई N, और R, जो आपको पसंद हो, उसका आप लिख लीजिए, आपको अगर N अच्छा लगता है, N को यूज की देगा, आपको R पसंद है, तो R यूज कीजिए, हो गए 2 forces, N और R, motion ही नहीं कर रहा, net force कहां से आएगा, motion ही नहीं कर रहा, तो बन गया FBD, आंजी बन गया, खतम, equation लिखना अभी नहीं सीख रहे है, equation लिखना भी सीखेंगे आगे जलके, बट अभी तिरफ basic FBD सीख रहे है, समझ आया, getting my point, अच्छा question, असा question था, FBD हमने बना लिया अच ठीक है, चली, अब इसी question को मैं थोड़ा सा और अच्छा करूँ, कैसे देखो, example लॉबर, तू देखो, अगर मैं कुछ इस तरह से गाड़ी चला हूँ, NMAS की गाड़ी को V speed से मैंने चला दिया, लेकिन मैंने बोला कि जो speed है, वो constant है, speed जो है, वो constant है, इसका FBD बना ये, चली, शुरू करते हैं, सबसे पहले क्या करते हैं, एक point की तरह लिख लो, असान हो जाता है, weight तो लगेगा ही, लगेगा, NG, normal, उपर की तरफ, मैं N से शोपते हैं, ठीक है, तीसरा force, tension, ना, ना, स्क्रिंग ही नहीं है, काई की tension, स्क्रिंग ही नहीं है, काई की tension, फोर्थ मोशन, जोरी है, स्क्रिंग, वी कॉंस्टेंट से चलता है, वी कॉंस्टेंट, तो क्या M में लगाना चाहिए, नहीं, क्यों, अगर वी कॉंस्टेंट, एक्सेलरेशन जीरो तो बोड़ी इकली बिरियम में बोड़ी इकली बिरियम में तो यह रहा FBD तो पिछला और इसका FBD क्या बन गया है कोई फर्रक निया है दोनों के free body diagram में दन समझाया बना पाओ गे थोड़े बहुत FBD दो हुआ आपके देख से चलो आगया है पिटारे में बहुत कुछ है बस तुम लेने वाले बनों सब्सक्राइब करवाओ पॉसला बढ़ाओ एक्जाम्टर नमबर थ्री कि माल इस यह मैंने कंडिशन कुछ इस तरह से कंसीडर करी मैंने बोला इसका FBD बनाई है यह है हमारे स्ट्रींग भाई साहब रसी है देखिए बेसिकली होता कि है जो हम लोग दफ मोशन की बात करते हैं तो जितने भी स्ट्रींग होती है तो मास लेस्ट कर से लिए उनका मास नहीं होती है लेकि जब मास आ जाएगा तो गेम जाती है अच्छा सा टोपिक बन जाता है उसकी बीवाथ नहीं कर रहे हैं Bye let's also लगा दिया, अब अब आती ही मज़े दर बाते हैं नमबर टू फोर्स, दिमाग ने आया हुआ नमबर दो फोर्स दूसरे नमबर का फोर्स, क्या है नॉर्मल रियक्शन, काम करेगा, नहीं करेगा अरे कॉंटेक्ट तो ही नहीं, हवा में लटका हुआ है ये ये भाई साब को नटका दिया है पकड़ के उपर से हवा में नटके हुए है ये, तो नहीं लगेगा इस पे क्या एन, तीसरे फोर्स की तरफ चलते हैं टैंशन फोर्स, लगेगा, स्ट्रिंग आ गई है स्ट्रिंग आ गई है, टैंशन लगेगा बोड़ी इकलिबिरियम में मोशन नहीं शो रही है तो एम में तो नहीं लगेगा, बोड़ी की मोशन नहीं शो रही है इकलिबिरियम में स्ट्रिंग आ गई है, टैंशन लगेगा कैसे लगेगा, बोड़ी से दूर ये रही बोडी, ये रही बोडी, ये रही बोडी, तो दो चीजे हैं, ऐसे लगाऊं के ऐसे लगाऊं, अगर ये, तो ये तो टेंशन बोडी के पास आ रही है, टेंशन बोडी से दूर, दूर दे जो टेंशन को, low high, magnitude है नहीं कुछ अभी तक fix, क्योंकि question बें demand करता है, बन दूर, clear, बात समझा गई, चलिए, example number 4 देखते हैं, example number 4 देखते हैं, अब देखो, इस तरह से पकड़ा इसको रसी दे दे गई है, यहाँ पे मास लगा दिया है, अब देखो, अब देखो, अब देखो, अब देखो, अब देखो, कुन को से को से लग सकते हैं, so m को एक point की देखरे, कर लिया, number 1 force, gravity, हाँ जी, बिल्कुल लगेगा, जी, mg, number 2 force, normal, बिल्कुल लगेगा, जी, ground है, जी, तो उपर की तरफ, normal या, reaction, ठीक है, number 3 force, number 3 force, tension, रसी भी है, जी, तो बिल्कुल लगेगा, body से जूर, दो condition, ऐसे लगाँ के, ऐसे लगाँ, अब बोडी से दू कौन सेंस तो यह कहते हैं कि यह है, बाकि कौन सारे सेंसे कहते हैं कि यह है, तो common sense is the seven sense, जो सभी six senses को control करता है, तो that's why tension के लगेगा, बन गया इसका FBD, समझे लो, point consider करो, l लगाओ, mg लगाओ, t लगाओ, इस तरह से आप इसका FBD बना सकते हो, clear, बात समझा गई, तो यह इसका FBD बन गया, ठीक है, चलिए, clear, तो यह हमारा था part one, episode one था, how to make FBD, अगले episode में और अच्छे-च्छे FBDs बनाने कोशिश करेंगे, till then subscribe कीजिए, follow कीजिए, physics booster, और हमें whatsapp पे join कीजिए, chat box आपको मेरे insta handle में मिल जाएगा, आप लोग वहाँ जाके chat box पे, वहाँ उस particular WhatsApp group में आपको बहुत सारा material मिलने वाला है, अपडेट मिलती रहेगी, और तब तक आप याद कीजिए, इनको learn कीजिए, बाकिए वीडियो देखिए, daily एक वीडियो आ रही है, आप अच्छे दरह सको तयार कीजिए, और अपनी physics को boost कीजिए, with the help of physics booster, till then take care, bye bye, मिलते ह अगली वीडियो